Hello student, this is Pankaj Dhiman, faculty member of SBS Law College, Shri Ganganagar. Today we are going to start next topic of the uh, mediation, conciliation and arbitration subject. Uh, question जो हमारे पास नेक्स्ट है वो है explain the provision of Legal Services Authorities Act 1994। तो आज से हम यहाँ पे uh, जो है एक वन मोर एक्ट जो है यहाँ पे हम स्टडी करेंगे। ऑलरेडी हम Conciliation and Arbitration and Conciliation Act 1996 को कवर कर चुके हैं, आ, जिसमें कि हमने Arbitration को समझा, what is arbitration, arbitration agreement, arbitration award, arbitration proceeding कैसे होती है, Arbitration अवार्ड क्या होता है, इंटरनेशनल अवार्ड क्या होता है, फॉरेन अवार्ड क्या होता है, ये सारा समझा। उसके बाद हमने Conciliation को वहाँ पे समझा कि Conciliation क्या है, Conciliation की प्रोसीडिंग कैसे होती है, काउंसलेटर की अपॉइंटमेंट कैसे होती है और काउंसलेटर सेटलमेंट अवार्ड क्या होता है या फिर सेटलमेंट एग्रीमेंट क्या होता है। आ, इस एक्ट को पढ़ने के बाद अब हमारे पास जो नेक्स्ट एक्ट है Legal Service Authority Amendment Act 1994 है। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्ट है। इस एक्ट का मेन पर्पस जो है पहले आप समझ लीजिए ताकि आपको आगे जो है थोड़ा सा ईजी हो जाए। एक्ट का पर्पस मेन क्या है? To provide legal service to the poor and needy person. तो जो गरीब है, नीडी पर्सन है, जिनके पास मीन्स ऑफ सोर्स नहीं है अपना केस कोर्ट में चलाने का, चलाने के लिए, जिनके पास मीन्स ऑफ सोर्स नहीं है, जिनके पास फाइनेंशियल कैपेसिटी नहीं है, उनको लीगल सर्विस प्रोवाइड कराना, लीगल एड प्रोवाइड कराना, लीगल हेल्प प्रोवाइड कराना ही इस एक्ट का मेन पर्पस है। दूसरा, इस एक्ट का मेन पर्पस जो है वो लोक अदालत की इस्टेब्लिशमेंट है। लोक अदालत एंड परमानेंट लोक अदालत की इस्टेब्लिशमेंट करना इस एक्ट का एक अनदर इम्पॉर्टेंट जो है ऑब्जेक्ट है। लोक अदालत मैंने आपको पहले बताया है, जहाँ पे कोई भी केस मान लीजिए अगर कोर्ट में पेंडिंग है, काफ़ी टाइम से पेंडिंग है, तो दोनों पार्टीज़ जो इन डिस्प्यूट में है, जिनका केस जो है, जिनका सूट जो है कोर्ट में चल रहा है, दोनों की सहमति से उस केस को लोक अदालत में शिफ्ट किया जा सकता है। लोक अदालत दोनों पार्टीज़ को सुनने के बाद without accepting the procedure of CPC और एविडेंस, वो जल्दी से जल्दी वहाँ पे जो है डिसीजन करता है। चीप और क्विक जस्टिस वहाँ पे हो जाता है और उनका डिसीजन जो है वो एज ए डिक्री काम करता है, जैसे कि किसी कोर्ट ने वो डिक्री दी हो, और वो दोनों पार्टीज़ को बाउंड वहाँ पे करता है। तो Legal Service Authority का मेन पर्पस जो है वो पुअर एंड नीडी पर्सन को आ, जो है लीगल सर्विसेज प्रोवाइड करवाना और दूसरा लोक अदालत और परमानेंट लोक अदालत को इस्टेब्लिश करना ताकि क्विक जस्टिस हो सके। Because you know the justice denied means Justice delay means justice deny, अगर न्याय में देरी होगी तो ये माना जाएगा कि न्याय कभी हुआ ही नहीं। तो इसलिए ये सारे प्रोविज़न यहाँ पे किए गए हैं। कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर भी ये सारी बातें लिख रखी हैं। Article 39 A of the constitution provides that no person shall be devoid of justice merely due to the poverty or any other disqualification. तो सेक्शन 39 ए आपको पता है, part 4 of Indian constitution, directive principle the state, जहाँ पे स्टेट को डायरेक्शन जो है कॉन्स्टिट्यूशन देता है कि कोई भी पर्सन, कोई भी पर्सन जो है ड्यू टू पॉवर्टी जो है उस जस्टिस से डिवॉइड नहीं होना चाहिए, उसको जस्टिस डिनाइड नहीं होना चाहिए, वो जस्टिस से वंचित जो है नहीं होना चाहिए। It means that even person has a right to obtain a justice even if he is a poor by any ways. इसका मतलब ये हुआ कि अगर कोई पर्सन पुअर भी है फिर भी उसको अपना यहाँ पे जस्टिस लेने का राइट जो है। This intention of the constitution has been engulfed in various legal provision and judicial decision. और यही जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिख रखा है ये जो है मेन जितने भी प्रोविज़न और जुडिशियल डिसीजन के थ्रू भी वहाँ पे हुआ है, क्योंकि आपको पता है डायरेक्टिव प्रिंसिपल स्टेट में अगर कोई बात लिख रखी है तो ये स्टेट को गाइडलाइन है कि वो इससे रिलेटेड जो है आ, काम करें, इससे रिलेटेड लॉ बनाएं, इससे रिलेटेड जो भी काम हो सकते हैं वो करें। तो सेक्शन 39 के अंडर अगर ये बोला गया है कि कोई भी गरीब जो है वो बिना जस्टिस के नहीं रहना चाहिए, तो इसके लिए फिर एक एक्ट बनाया गया जिसका नाम है Legal Service Authority Act 1987, जिसमें अमेंडमेंट जो है 1994 में की गई थी। But it could not be implement due to some reason. Later in 1994 various amendment were made and it was implemented in the amended form. तो ये कुछ रीज़न की वजह से अमेंड नहीं चल पाया, सक्सेस नहीं हो पाया। 1994 में इसमें अमेंडमेंट की गई और इसको इम्प्लीमेंटेड फॉर्म में फिर से लाया गया यहाँ पे। तो Legal Service Authority जो एक्ट इंडिया में बना उसके पीछे का जो मेन सोर्स है वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 39 ए में क्लियर लिख रखा है कि no person should be derived from the legal justice due to poverty. तो प्रोविज़न क्या क्या है इस एक्ट के अंडर, आपने इस एक्ट को अच्छे से आगे पढ़ना है जिसमें अपने लोक अदालत को भी समझना है। मेन मेन प्रोविज़न क्या है इस एक्ट के, हम यहाँ पे इस क्वेश्चन में डिस्कस करेंगे। Constitution of National Legal Service Authority. तो Legal Service Authority Act के अंडर जो है एक नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी बनाई गई है, स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी बनाई गई है, डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी बनाई गई है। State national legal service authority national level पे काम करती है, स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी हर एक स्टेट में बनाई गई है, और constitution of district legal service authority district level पे भी जो है लीगल सर्विस अथॉरिटी बनाई गई है। ये अपने अपने जुरिस्डिक्शन के अंडर जो है लोगों को जो है लीगल एड प्रोवाइड करवाते हैं।
Provision have been made lay down uh, down under section 3 of the act for the constitution of National Legal Service Authority. तो Legal Service Authority Act के अंडर जो है सेक्शन 3 के अंडर जो है एक नेशनल Legal Service Authority को बनाया गया है, प्रोवाइडिंग लीगल सर्विस। इसका मेन काम क्या होगा? Providing legal service, legal service provide कराना है। Preparing effective and less expensive plan for the availability of legal services. इस तरीके का प्लान बनाना है ताकि जो भी प्लान जहाँ पे बनाया जाए जैसे लीगल सर्विस जो है लेस एक्सपेंसिव हो। Proper step to taken toward the social justice, सामाजिक न्याय कैसे हो सकता है। Increase in the trend of disposition of matter by discussion, और इसके अलावा किसी भी मैटर को जो है डिस्कशन, सेटलमेंट, Arbitration के थ्रू सॉल्व करने के लिए इनकरेज करना। इवैल्यूएशन ऑफ लीगल एड, और क्या प्रॉपर लीगल एड जो है पुअर और नीडी पर्सन को प्रोवाइड की जा रही है या नहीं की जा रही है, इससे रिलेटेड ये सारे जो है यहाँ पे स्कीम बनाएंगे। तो legal national Legal Service Authority जो है इसका मेन काम क्या है कि कैसे लीगल सर्विस प्रोवाइड कराया जाए, इफेक्टिव प्लान बनाना इसके लिए, आ, जो सोशल जस्टिस कैसे हो, आ, सारे मैटर जो हैं डिस, डिस्प्यूट जो है वो डिस्कशन, सेटलमेंट और Arbitration से किए जाए, और लीगल एड की वैल्यूएशन करना कि क्या लोगों को लीगल एड वहाँ पे प्रोवाइड की जा रही है या नहीं की जा रही है, इससे रिलेटेड सारी पॉलिसीज़ कौन बनाता है? नेशनल Legal Service Authority बनाती है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है यहाँ पे पैट्रन चीफ होता है। It has one executive chairman, तो इसमें एक चीफ होता है जो कि हम इंडिया का चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होता है, और साथ में एग्जीक्यूटिव चेयरमैन भी होता है, who is appointed by the president, जिसको हमारे कंट्री का राष्ट्रपति जो है अपॉइंट करता है after the consultation with the chief justice of India. Chief justice of India की कंसल्टेशन के बाद प्रेसिडेंट जो है इस एग्जीक्यूटिव चेयरमैन की अपॉइंट यहाँ पे करता है। तो legal service, national Legal Service Authority national level पे लीगल सर्विस से रिलेटेड और लीगल एड से रिलेटेड स्कीम्स को बनाना ये इसका काम है। Constitution of the State Legal Service Authority. Like center, a facility of constitution of State Legal Service Authority in the state has been, been proved. तो सेंटर की तरह स्टेट, हर एक स्टेट में भी एक स्टेट Legal Service Authority बनाई गई है। According to section 6, the chief justice of the state, उस स्टेट का जो चीफ जस्टिस होगा हाई कोर्ट का, वो यहाँ पे पैट्रन चीफ होगा। It also has one working chairman, इनका भी एक वर्किंग चेयरमैन होगा जिसकी अपॉइंटमेंट गवर्नर करेगा after the consultation with the chief justice of the state. तो जैसा सेंटर में आपने देखा, नेशनल Legal Service Authority में देखा, वहीं जैसा ही स्टेट Legal Service Authority में भी होगा। इसकी मेन ड्यूटी क्या है? तो मेन ड्यूटी भी ऑलमोस्ट सेम ही होगी, to provide legal aid to the person entitled to the legal aid. उन सभी पुअर एंड नीडी पर्सन को जिनको विधिक कानूनी सहायता लीगल एड, चाहे वो फाइनेंशियली हो या किसी तरीके की और लीगल एडवाइस हो, वो प्रोवाइड कराना।
और टू कंडक्ट अ लोक अदालत, और लोक अदालत को चलाना, टाइम टू टाइम लोक अदालत की स्टैब्लिशमेंट करना और लोक अदालत के थ्रू जो है सभी डिस्प्यूट्स को सॉल्व करना ही जो है इसका काम है यहाँ पे। तो देखिए नेशनल Legal Service Authority और स्टेट Legal Service Authority का जो काम है बेसिकली यही है कि लोगों को लीगल एड प्रोवाइड करना, लीगल सर्विसेज जो है लोगों को प्रोवाइड करना और लोक अदालत को कंडक्ट वहाँ पे करना। नेक्स्ट आपके पास constitution of district Legal Service Authority, provision have been had been laid down under section 9 of the act for the constitution of the district Legal Service Authority. तो डिस्ट्रिक्ट Legal Service Authority की कॉन्स्टिट्यूशन भी सेक्शन 9 के अंडर की गई है। ईच डिस्ट्रिक्ट में, हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक डिस्ट्रिक्ट Legal Service Authority वहाँ पे होगी। It chairman is a district जज, इसका चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट जज होगा, फ्यू अदर मेंबर वहाँ पे होंगे। The main function क्या है? टू सर्विस, इसका भी मेन फंक्शन यही होगा। Authority are to perform such a function of the state authority in the district as may be delegated into time to time. तो जो स्टेट Legal Service Authority के फंक्शन है जो इनको डेलीगेट किए जाएँगे डिस्ट्रिक्ट Legal Service Authority को, वो सारे करेंगे। उनको कौन से फंक्शन वो डेलीगेट करेगा कि ये legal service, legal aid provide कराना, लीगल सर्विस प्रोवाइड कराना, लोक अदालत को कंडक्ट कराना, स्टेट अथॉरिटी जो भी फंक्शन इनको डेलीगेट करेगी ये सारे काम इनको करने पड़ेंगे। Coordinate and active the legal service authority, legal service committee, और लीगल सर्विस कमेटी के साथ जो है कोऑर्डिनेशन के साथ जो है काम करना, लोक अदालत को कंडक्ट कराना, ये ही इनका जो है काम है। तो आपने देखा जो मेन प्रोविज़न है इसमें से आपने देखा कि यहाँ पे एक Legal Service Authority Act के अंडर जो है एक नेशनल Legal Service Authority बनाई गई है, दूसरी स्टेट Legal Service Authority बनाई गई है, तीसरी जो है district legal Legal Service Authority Act जो है बनाए गए यहाँ पे। Constitution of Supreme Court Legal Aid Committee, इसके अलावा कुछ कमेटियाँ भी यहाँ पे बनाई गई हैं। Supreme Court Legal Aid Committee, High Court Legal Aid Committee और तालुक लीगल सर्विस कमेटी यहाँ पे बनाई गई है। Section 3A provides the provision for the constitution of Supreme Court Legal Aid Authority for organizing a Lok Adalat for quick disposal of pending cases in the Supreme Court. तो सुप्रीम कोर्ट में जितने भी जो है पेंडिंग केस हैं उनके लिए लोक अदालत बनाई गई है और ये लोक अदालत जो है किसके किसके अंडर बनाई गई है? Supreme Court Legal Aid Committee के थ्रू बनाई गई। तो constitution Supreme Court Legal Aid Authority for appointing organizing a Lok Adalat for the quick disposal of the pending cases in the Supreme Court for making legal service available to the eligible person. The sitting judge of the Supreme Court is the chairman of the committee. तो इस कमेटी का मेन काम क्या होगा? सुप्रीम कोर्ट में जितने भी पेंडिंग केस है उसके लिए लोक अदालत को ऑर्गेनाइज कराना।
तो अगर मान लीजिए सुप्रीम कोर्ट में कोई केस बड़े टाइम से पेंडिंग है और दोनों पार्टी चाहती हैं कि इसको जो है लोक अदालत में शिफ्ट किया जाए, तो लोक अदालत भी बनाएगी Supreme Court Legal Aid Committee और उस केस को वहाँ पे जो है डिसॉल्व, उसको जो है रिजॉल्व वहाँ पे करेगी। इसका जो जज होगा जो इस केस को सुनेगा लोक अदालत में, वही इसका जो है चेयरमैन होगा कमेटी का। Constitution of the High Court Legal Service Committee, तो इस High Court Legal Service Committee का काम भी यही होगा कि जो हाई कोर्ट में केस पेंडिंग है उनके लिए लोक अदालत बनाना और वहाँ पे क्विक जस्टिस और लीगल एड और लीगल सर्विस प्रोवाइड करना नीडी पर्सन को। यहाँ पे जो सिटिंग जज होगा वो यहाँ पे क्या होगा, चेयरमैन होगा। इसी तरीके से ताल्लुक सर्विस कमेटी भी बनाई गई है to coordinate the activities of legal service in the taluk, to organize Lok Adalat within the taluk and to perform such other function as the district legal service may assign to it. The provision of the Constitution Taluk Legal Service Committee have been laid down the section 11A of the Act. तो ताल्लुक लीगल सर्विस कमेटी भी बनाई गई है जो कि under the district legal service authority काम करेगी। जितनी भी तहसील होती हैं, जनरली तहसील में आ, जो छोटी कोर्ट्स होती हैं वहाँ पे ताल्लुक लीगल सर्विस कमेटी बनाई जाती है। ये under the district legal service authority काम करती है। जो function district legal service authority इनको असाइन करेगी वही करेंगी। इनको काम क्या असाइन किए जाएँगे कि ये ऑर्गेनाइज करें लोक अदालत को और लोक अदालत के थ्रू जो है जितने भी पेंडिंग केस हैं कोर्ट्स के उनको जल्दी से जल्दी वहाँ पे उनका जो है डिस्पोजिशन जो है किया जाए। नेक्स्ट आपके पास establishment of legal aid fund, ये बहुत ज़रूरी है। तो नेशनल लीगल एड फंड एक बनाया जाएगा। नेशनल लीगल एड फंड बनाना बहुत ज़रूरी है। इसी फंड से जो है पुअर एंड नीडी पर्सन को फंड वहाँ पे प्रोवाइड कराया जाएगा। अगर उनके पास अपने केस को लड़ने के लिए पैसे नहीं है, जो उनको अपने वकील जो है एडवोकेट हायर करने की अगर उनके पास कैपेसिटी नहीं है, फाइनेंशियल कैपेसिटी, देन गवर्नमेंट जो है इस फंड से जो है एडवोकेट प्रोवाइड करेगी और एडवोकेट की फ़ीस जो है इसी फंड से वहाँ पे दी जाएगी। The National Legal Aid Fund, State Legal Aid Fund and District Legal Aid Fund has been initiated under section uh, established under section 15, 16 and 17 respectively for the fulfillment of the expenses related to the legal aid by the National Legal Service Authority. National Legal Service Authority के लिए को जितने भी फंड चाहिए लीगल एड के रिगार्डिंग, या स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी को जितने भी फंड चाहिए लीगल एड से रिलेटेड, या डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी को जितने भी फंड चाहिए लीगल एड से रिलेटेड, वो सारे जो है प्रोवाइड कराए जाएँगे इस नेशनल लीगल एड फंड के थ्रू। फ्री लीगल एड, तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोविज़न है। तो ये तो मेन फंक्शन है। The main purpose of the act is also to make available free legal aid to the weaker section of the society for the achievement of this object. Section 12 of the act mention those person who are entitled for the free legal aid. तो यहाँ पे फ्री लीगल एड का कंसेप्ट रखा गया है और इस एक्ट के अंडर एक पूरी लिस्ट बताई गई है कि कौन-कौन से पर्सन जो है फ्री लीगल एड जो है, फ्री लीगल सर्विस जो है वो ले सकते हैं, जिसमें आप वुमेन देखेंगे, एस सी एस टी देखेंगे जिनकी एक पर्टिकुलर इनकम से कम सैलरी है, तो वो जो है सारे लीगल एड ले सकते हैं, फ्री लीगल एड जहाँ पे ले सकते हैं। ये सारे प्रोविज़न जो है इस एक्ट के अंडर कर रखे हैं। इसके अलावा लोक अदालत तो मेन करेक्टर आपको पहले बता दिया कि इस एक्ट का जो मेन पर्पस ये भी है, एक तो ये है कि पुअर एंड नीडी पर्सन को फ्री लीगल एड प्रोवाइड कराना, फ्री लीगल सर्विसेज प्रोवाइड कराना, दूसरा लोक अदालत को बनाना। The main character of this act is to give legal nature to the Lok Adalat. The provision are made for the constitution. और इसी एक्ट के अंडर जो है लोक अदालत को बनाया गया है। जितने भी लोक अदालत इंडिया में काम कर रही हैं वो इसी एक्ट के अंडर बनाई गई हैं। इसके अंडर लोक अदालत की फंक्शनिंग कैसे होगी, उनका अवार्ड और डिक्री कैसे होगी, परमानेंट लोक अदालत क्या होगी, उनका दिया गया अवार्ड जो है वो कैसे जो है सिविल कोर्ट की डिक्री मानी जाएगी, इसके सारे प्रोविज़न जो है इस एक्ट के अंडर कर रखे हैं। आगे हम इनको डिटेल में पढ़ेंगे। इसके अलावा परमानेंट लोक अदालत भी बनाई गई है। Section 22 A of the Legal Service Authority Act के अंडर जो एक परमानेंट लोक अदालत भी बनाई गई है, जो कि मेन पर्पस भी इस एक्ट का। परमानेंट लोक अदालत जो है जनरली केस सुनती है यहाँ पे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वो पब्लिक वेलफेयर सर्विसेज से रिलेटेड जो है जितने भी केस होते हैं उन सभी को वहाँ पे सुनती है। पब्लिक वेलफेयर के सर्विसेज क्या होती हैं, जो कि जैसे इलेक्ट्रिसिटी होगी, वाटर सप्लाई होगी या सैनिटरी प्रॉब्लम होगी। ये देखिए जितनी भी जो हमारे पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज हैं, जैसे ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी होगी, ये हमारी पब्लिक वेलफेयर सर्विसेज हैं और इनसे रिलेटेड अगर कोई डिस्प्यूट हो जाता है तो हम उसको परमानेंट लोक अदालत में फाइल करते हैं, ताकि क्विक जस्टिस वहाँ पे quick disposal of the case हो सके और लोग, आम लोग जो है वो परेशान ना हो सके। क्योंकि अगर ये सर्विसेज अगर उनको नहीं मिलेंगी तो आम पब्लिक एट लार्ज जो है वो आराम से जो है अपनी ज़िंदगी को जो है व्यतीत नहीं कर सकती है। पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज क्या होती हैं इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। सेक्शन 22 ए में पूरी पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज को बताया गया है। पब्लिक वेलफेयर सर्विसेज और पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज क्या होती है ये भी इस एक्ट के अंडर बताया हुआ है। तो ये जो है मेन प्रोविज़न है। मेन प्रोविज़न में आपने देखा कि इस एक्ट के under National Legal Service Authority बनाई गई है, स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी बनाई गई है, डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी बनाई गई है, नेशनल लीगल एड फंड बनाए गए हैं, लोक अदालत बनाई गई हैं, परमानेंट लोक अदालत बनाई गई हैं, साथ में पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज क्या होती हैं ये बताई गई हैं। ये सारे जो हैं इस एक्ट के मेन प्रोविज़न है। Thank you so much.